बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी अच्छे हैं। तो आज हमने ये ईद स्पेशल में बनाई हैदराबादी बिरयानी, मटन बिरयानी बनाई है। तो उसके लिए सबसे पहले प्याज को फ्राई करेंगे। तो मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के छः सात प्याज को बारीक कट करके तेल में डाल दिया है। इसे अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक हमने फ्राई कर लेना है। तो प्याज हमारे अच्छे से गोल्डन कलर आने तक फ्राई करते हैं। ये देखिए कलर अच्छा गोल्डन आ गया, इसे निकाल लेते हैं। अब हम बाकी की तैयारी करेंगे। प्याज को साइड में रखते हैं। यहाँ पर एक किलो मटन लिया है हमने, इसे धो के साफ़ करके ले लिया है। इसमें मसाले डालेंगे। हाफ़ टी स्पून हल्दी का पाउडर डालेंगे, तीन टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे, एक टीस्पून तीखा वाला लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। ये अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। मैं डेढ़ टीस्पून डाल रही हूँ। हाफ़ टी स्पून ज़ीरे का पाउडर डालेंगे, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे, डेढ़ टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। मिर्च और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। तकरीबन 200 ग्राम दही डाल देंगे और एक नींबू का रस डाल देंगे। अब इन सभी को मिला लेंगे। अब हमने यहाँ पर जो प्याज फ्राई करके रखी है अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं, तो ये प्याज डाल देंगे। इसमें से थोड़ा सा प्याज बचा लेंगे, हम गार्निशिंग में यूज़ करेंगे लेयर लगाने में। तो ये प्याज मैं डाल देती हूँ, थोड़े से बचा लिए हैं हमने, तकरीबन एक बड़े साइज़ के प्याज के बराबर। अब इसको मिला दिया। अब इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। तो यहाँ पर लहसुन अदरक का पेस्ट इसमें थोड़ा सा ज़्यादा जाता है, तो मैंने यहाँ पर तीन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है। अब इसे फ्राई करने के लिए हमने आधा कप यानी कि सौ ग्राम तेल डाला है। इसमें हमने दालचीनी, तेज़पत्ता, दो चार लौंग, दो चार हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, दो बड़ी इलायची, आठ दस दाने काली मिर्च के डालेंगे। मसाले जैसे ही चटक जाएंगे हाफ़ टी स्पून ज़ीरा डाल देंगे। अब हमने जो मटन को मैरिनेट करके रखा है वो मटन डाल देंगे इसमें। सारे मसाले सभी कुछ हमने इसमें मिक्स कर दिए हैं। अब कोई मसाला अलग से डालने की ज़रूरत नहीं है। अब इसे दो चार मिनट के लिए अच्छे से हम मिक्स करके पका लेते हैं जब तक कि इसमें उबाल नहीं आ जाता। इसे भूनने की ज़रूरत नहीं है इस स्टेज में। ये बहुत आसान रेसिपी है, फटाफट से बन जाती है। तो अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें इसमें उबाल आ गया है तो पानी डाल देंगे। तो यहाँ पर एक गिलास फुल भर के पानी डाल दें, तकरीबन 200 से 300 एम एल तक। इसमें से मटन का अपना पानी होगा और दही का भी उसमें ये अच्छे से गल जाएगा। इसमें टमाटर बिल्कुल भी नहीं जाते हैं। तो बस इसको कवर कर देते हैं और तीन प्रेशर आने तक हम इसे कुक कर लेंगे और 20 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे छोड़ देंगे। जब मटन आपका अच्छा सा गल जाए, देखिए इस, इस तरीके से, तो अब इसकी भुनाई करेंगे। तो ये थोड़ा सा कुकर मुझे छोटा लग रहा था तो इसे शिफ्ट कर लेंगे जिसमें कि हमने बिरयानी को दम देना है। तो इसमें निकाल दिया है। अब इसकी भुनाई करेंगे पाँच छः मिनट तक।
तो मटन हमारा भुन रहा है, तब तक हम चावल उबाल लेते हैं। तो इधर हमने पानी गर्म होने के लिए रखा दो लीटर। इसमें लौंग, बड़ी इलायची, हरी इलायची हमने और दालचीनी के टुकड़े डाल दिए हैं, साथ में नमक डाल दिया है। मैंने यहाँ पर तकरीबन एक किलो मटन में एक किलो चावल लेना है। तो चावल को पहले से तीस मिनट के लिए भिगा दिए थे, ये बासमती चावल है और इसमें तीन टेबल स्पून नमक जाता है। अब चावल को हमने एटी परसेंट तक कुक कर लेना है। तो ये चावल हमारे अच्छे से उबल रहे हैं। इसका पानी हमने थोड़ा सा बचा के रख लेना है, जब हम इसका पानी फेंक देंगे तो हमने चावल को छान लिया है और इधर ये हमारा तैयार है मटन। इसमें थोड़ा सा डालेंगे हरा धनिया और पुदीना। तकरीबन दो तीन टेबल स्पून के करीब धनिया और दो टेबल स्पून के करीब पुदीना डाल देंगे। उसके बाद हमने इसमें चावल डाल देना। गैस की फ्लेम ऑफ़ कर रखी है, इसे अच्छे से फैला देंगे। अब हमने जो पानी बचाया था इसमें से वन थर्ड कप पानी हम इसमें डाल देंगे। इसमें नमक होता है, इससे टेस्ट अच्छा आता है। साथ में हमने जिस तेल में प्याज को फ्राई किया था वो डाल देंगे, तो वन फोर कप तेल डाल दिया है हमने। ऊपर से हरा धनिया और पुदीना डाल देंगे। इसी के साथ में तले हुए प्याज डालेंगे जो हमने बचा के रखे थे। अब हमने यहाँ पर फूड कलर डालना है, ये टोटल ऑप्शनल है, लेकिन इससे लुक अच्छा आता है। इसे कवर कर देंगे, पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे और पंद्रह मिनट के लिए तवा रख देंगे और गैस की फ्लेम स्लो रख कर देंगे। तो तवा अच्छे से गर्म करने के बाद हमने पंद्रह मिनट और कुक किया है। उसके बाद इसे दस मिनट के लिए छोड़ दिया था। तो ये देखिए एक एक दाना खिला खिला सा बना है माशाल्लाह से, बहुत ही अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। इसमें एक्स्ट्रा कुछ भी चीज़ें नहीं जाती हैं। तो चलिए इसे डिश आउट कर लेते हैं। बहुत ही बढ़िया मसालेदार बिरयानी बन करके तैयार है, बहुत ही टेस्टी है। तो आप भी बनाएं, ज़रूर बनाएं, इसी तरीके से बनाएं। यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली पे। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ये बिल्कुल फ्री है। तो हम यहाँ पर गार्निश कर दे रहे हैं तले हुए प्याज, धनिया और पुदीना से, और साथ में आप इसके साथ में रायता खा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर प्याज के साथ इसे सर्व कर रही हूँ। बहुत ही मज़े की बनी थी, एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें इसी तरीके से। और मटन इतना मुलायम सा गल गया था माशाल्लाह से, ये देखिए बिल्कुल बहुत अच्छे से गल गया है, ये बहुत ही टेस्टी है। तो मिलते हैं इंशाल्लाह जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में ज़रूर याद रखें। अल्लाह हाफिज़, बाय।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी अच्छे हैं। तो आज हमने बनाई है चिकन पर्दा बिरयानी, ये बहुत मज़े की बनती है। चलिए देख लेते हैं इसे किस तरह से तैयार किया है। तो यहाँ पर हमने 800 ग्राम चिकन लिया है, हमने बोनलेस चिकन लिया है, आप विथ बोन भी ले सकते हैं। इसे मैरिनेट करते हैं तो हमने अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें नमक डाल दिया है। साथ में हम धनिया का पाउडर डालेंगे, पिसा धनिया पाउडर दो टीस्पून फुल भर के डाला है, हाफ़ टी स्पून हल्दी का पाउडर डाल देते हैं, दो टीस्पून हम रेगुलर लाल मिर्च का पाउडर डाल देते हैं, आधा टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल दें।
एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर डाल देते हैं। अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे ढाई table spoon two and half table spoon और साथ में एक कप दही डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर हम इसकी रोटी बनाने के लिए आटा तैयार करके रख देते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कप मैदा, एक कप आटा लिया है। इसमें थोड़ा सा नमक डाला है, तकरीबन वन फोर टी स्पून के करीब। इसे थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए सख्त आटा गूंदना है। बहुत ज़्यादा नरम या बहुत ज़्यादा सख्त आटा नहीं गूंदे। जैसा कि हम नॉर्मल चपाती का गूंदते हैं, उससे हल्का सा सख्त आटा गूंदना है हमें। तो हम इस आटे को गूंद के रख लेते हैं। अब हम यहाँ पर इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। तो एक टीस्पून हमने तेल डाल दिया ताकि ये अच्छे से चिकना हो जाए। तो ये हो गया है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं ढककर। तब तक हम चावल को बॉईल कर लेते हैं। तो दो लीटर पानी रखा है, इसमें मैंने ज़ीरा डाला हाफ़ टी स्पून, दो तीन तेज पत्ते के टुकड़े डाले हैं, दालचीनी डाली है दो तीन टुकड़े, चार पाँच हरी इलायची डाली है, बादियान का एक फूल डाला है और साथ में हमने इसमें तीन टीस्पून फुल भर के नमक डाला है। मैंने यहाँ पर चावल को धो के एक घंटा पहले भिगा दिया था। ये बासमती राइस है, इसे हमने डेढ़ गिलास चावल लिया है हमने। अब इसे उबाल लेते हैं। तो हमने यहाँ पर इसे हंड्रेड परसेंट कुक कर लेना है चावल को। ये देखिए चावल हमारे डन हो चुके हैं तो हम इसका पानी निकाल के इसे साइड में रख देते हैं। अब हमारी सब तैयारी हो गई है तो हम ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर तेल डाला है वन थर्ड कप, इसमें हमने कुछ गरम मसाले डाल दिए हैं जिसमें इसकी हरी इलायची, लौंग और दालचीनी इस तरीके से डाल दिया है। उसमें हमने मैरिनेटेड किया हुआ चिकन डाल दिया है। इस चिकन को हम दो चार मिनट तक ही पकाएंगे सिर्फ। उसके बाद हम इसे कवर कर देंगे। तो हम पहले इसमें डाल देते हैं बिरयानी का मसाला। तो यहाँ पर डेढ़ टेबल स्पून बिरयानी पाउडर मसाला डाल रही हूँ मैं। ये बाज़ार से आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम यहाँ पर डालेंगे तले हुए प्याज। तो मैंने चार बड़े साइज़ के प्याज को अच्छे से फ्राई किया था, तो थोड़े से प्याज निकाल के रख दी है मैंने गार्निशिंग के लिए और बाकी को इस तरीके से मसलते हुए हम इसमें डाल देते हैं। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसे भूनेंगे नहीं ज़्यादा। अब हम इसे कवर कर देंगे और कवर करने के बाद हमने इसे अच्छे से कुक कर लेना है। हम पानी का यूज़ नहीं करेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम और लो के बीच करेंगे और इसे पंद्रह मिनट के लिए हम कुक करने के लिए छोड़ दिया था। तो ये देखिए इस तरीके से ये तैयार हो चुका है। इसमें अभी पानी आपको काफ़ी दिख रहा है क्योंकि दही का और चिकन का दोनों का पानी था। तो चिकन यहाँ पर हमारा गल चुका है, हल्की सी कसर है जो कि अभी पूरी तरीके से गल जाएगा। तो मैंने यहाँ पर दो से तीन टेबल स्पून हरा धनिया डाला, एक टेबल स्पून पुदीना डाला, दो तीन हरी मिर्च डाल दी है। इसके साथ में हम इसे दो मिनट के लिए और ढक करके रख देते हैं। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है इसमें से। अब हम इसे भूनेंगे। तो गैस की फ्लेम हाई कर दें और इसे पाँच मिनट तक अच्छे से भून लें।
इसमें हमें बिल्कुल इसको सूखा नहीं करना, हल्का सा ग्रेवी रहना चाहिए। इस तरीके से इसे तैयार करेंगे। बस इसकी कच्ची स्मेल ख़त्म होने तक ही भुनना था। तो ये देखिए इस तरीके की ग्रेवी हो चुकी है। गैस की फ्लेम ऑफ करते हैं और इसे साइड करते हैं। इसे भी हल्का सा ठंडा कर लेंगे और अगर ऑयल ज़्यादा हो जाए तो उसे निकाल दें। एक कढ़ाई ली है हमने यहाँ पर, इसमें दो चम्मच हमने घी डाल दिया है। घी को चारों तरफ इस तरीके से लगा दें, आप इसकी जगह तेल भी लगा सकते हैं। ये हमने यहाँ पर कढ़ाई तैयार करके रख ली है। अब आटा लेंगे और आटे को अच्छे से मसल लेंगे। अब हमने ये पूरा आटा ले लेना है और इसकी एक बड़ी सी रोटी बनाना है। तो सूखा आटा लगाएंगे और इस तरीके से इसे बेल लेंगे। बेलन की सहायता से पहले हाथों से बड़ा कर लें और रोटी को बहुत ज़्यादा मोटी या बहुत ज़्यादा पतली नहीं करना है। तो ये देखिए इसको अच्छे से बड़े से बेल लेना है रोटी को। इसके शेप पे ध्यान न दें आप। अब हमने इस तरीके से इसको फोल्ड करना है। एक बार और फोल्ड करेंगे ताकि आसानी से इसे उठा सकें। अब इसे कढ़ाई में हमने अच्छे से लगा देना है रोटी को। तो फोल्ड खोलते जाएंगे इस तरीके से और कढ़ाई से लगभग डबल बड़ी बनाना है आपको ये रोटी। तो इसे अच्छे से सेट कर दिया है हमने। अब बिरयानी की तह लगाते हैं। तो सबसे पहले चावल डाल देंगे इसमें। अब हमने जो चिकन बनाया है वो डालेंगे इसमें। दो लेयर लगाएंगे हम इसकी। थोड़ा सा धनिया पुदीना डालेंगे, तले हुए प्याज डाल देंगे और ये टमाटर काट के डाल देंगे। इससे काफ़ी कलरफुल सी हो जाती है। और अब वापस से हम इसमें चावल डाल देंगे। फिर से हमने वही चिकन डाल देना है और उसी तरीके से टमाटर, प्याज, धनिया पुदीना सभी डालना है। अब फिर से हम इसके ऊपर चावल डाल देंगे। तो अब हम सारे चावल डाल देंगे। अब आपने इसके ऊपर धनिया पुदीना, तले हुए प्याज और घी डालना है। आप चाहें तो जिसमें आपने प्याज को फ्राई किया था वो तेल भी डाल सकते हैं ताकि चावल हमारे रूखे नहीं लगे। तो मैं यहाँ पर घी का यूज़ कर रही हूँ, ये देसी घी है। तो तकरीबन मैंने यहाँ से चार से पाँच टीस्पून घी डाल दी है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें, इसमें घी अच्छा लगता है। अब हल्का सा कलर डालेंगे। तो पहले मैं इसमें ग्रीन कलर डाल रही हूँ। तो दो पिंच ग्रीन कलर को हमने पानी में घोल लिया था और ये है ऑरेंज कलर, इसे भी दो पिंच कलर लेके थोड़े से पानी के साथ घोल लिया था। अब हमने इसे बिरयानी को कवर करना है। हल्का सा बिरयानी का मसाला डाल दिया है जो पाउडर आता है। तो ये देखिए इस तरीके से उठाते, ये टूट रही है, कोई दिक्कत नहीं है। आपने इसे इस तरीके से उठा के इसे कवर कर देना है। ये ओवरलैप कर दें।
जहाँ से टूट रही है ताकि वो कवर हो जाए, बस इतना ही है। तो ये देखिए मैंने अलग से और थोड़ा सा आटा लगा के इसको कवर कर दिया है। इसके ऊपर भी हमने दो चम्मच घी डाल के अच्छे से इसमें लगा दिया है ताकि रोटी ये काम में आ जाती है खाने के। आप इसे कौरमे के सालन या बिरयानी का जो सालन बचा हुआ हो उसके साथ खाएं, बहुत मज़े की लगती है। गैस की फ्लेम हाई कर देंगे। हाई फ्लेम पे इसे हमने तीन मिनट तक अच्छे से पकाना है ताकि रोटी साइड से भी अच्छे से पक जाए। इसे कवर कर देते हैं। तो ये देखिए रोटी की साइडें छूटने लगी हैं। अगर ऐसा ना हो तो आप एक आध मिनट तक इसे और पका लें। अब हमने ये तवा लिया है, इसके ऊपर कवर कर देते हैं और इसे हम पलट देंगे। पलटने के लिए ये देखिए तवे को इस तरीके से पकड़ें और ये ऐसे पलट देंगे। अब हम चेक कर लेते हैं कि हमारी रोटी अच्छे से सिकी है या नहीं। तो ये देखिए हमारी रोटी बहुत ही अच्छे से सिक चुकी है, माशाअल्लाह बहुत बढ़िया कलर आया है। अब पाँच मिनट स्लो फ्लेम पे हमने इसे इधर से भी कुक कर लेना है। तो बस इतना ही दम देने की ज़रूरत थी इसे। और ये गर्मा गर्म सी हमारी पर्दा बिरयानी तैयार है। इसे करते हैं डिश आउट। तो हमने इसे दूसरी प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है। इसे कट करते हैं और बस कट करने के बाद जो महक आती है, जो खुशबू आती है, उसकी बात ही अलग है। तो आप भी बनाएं, ज़रूर बनाएं, इसी तरीके से बनाएं। यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए अंदर से बहुत ही अच्छी सी गरम गरम बिरयानी निकल रही है, बहुत ही अच्छी सी खुशबू के साथ। तो आपके यहाँ अगर कोई गेस्ट आ रहे हैं तो इस तरीके से आप इसे बना के सर्व करेंगे तो बहुत ही मज़े की लगेगी ये और सब खुश हो जाएंगे। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। मिलते हैं इंशाल्लाह जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। और आपको ये हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। अल्लाह हाफिज़, बाय। अपनी दुआ में ज़रूर याद रखें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सब अच्छे होंगे और आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी अच्छे हैं। तो आज हमने एक स्पेशल पुलाव बनाया है, चिकन चना पुलाव। तो ये बहुत ही मज़े का बनता है और बहुत ही टेस्टी लगता है ये। तो चलिए देख लेते हैं इसे किस तरीके से हमने तैयार किया है। तो सबसे पहले एक पतीला हमने गर्म होने के लिए रखा, इसमें आधा कप तेल डालेंगे और तीन चार छोटे साइज़ के प्याज काट ली है हमने, उसे डाल देंगे। प्याज का हल्का सा कलर चेंज होने के बाद हम इसमें गरम मसाले शामिल कर देते हैं। तो गरम मसालों में दो तेज़ पत्ता लिया है, एक दगड़ फूल लिया है, पत्थर फूल, और एक दालचीनी का टुकड़ा, दो मोटी इलायची ली है, चार पाँच दाने काली मिर्च के लिए, चार पाँच दाने लौंग के लिए हैं और आधा टीस्पून ज़ीरा लिया है। इन सभी गरम मसालों के साथ एक से डेढ़ मिनट तक प्याज को और फ्राई करेंगे तो गरम मसाले की खुशबू भी हो जाएगी और प्याज का कलर भी चेंज हो जाएगा। अब हमने यहाँ पर लहसुन अदरक का पेस्ट डालना है, दो टेबल स्पून फुल भर के। मेरा स्पून बड़ा था तो मैंने एक स्पून फुल भर के डाला है। इसे एक मिनट के लिए भुनेंगे।
ये मसाले हमारे अच्छे से भून गए हैं। अब हमने यहाँ पर 500 ग्राम चिकन को धो के साफ़ करके रखा था, इसे डाल देते हैं। चिकन को हमने दो तीन मिनट तक भून लेना है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। अब हमने यहाँ पर चने शामिल करना है तो मैंने चने को तकरीबन रात में भिगा दिया था और उसके बाद इसे नमक डाल के उबाल लिया है खुले बर्तन में। आधा कप चने हैं और इसे बहुत ज़्यादा नहीं गलाना कि मैश हो जाए, इस तरीके के नहीं चाहिए। चने भी डाल दिए हैं, चने के साथ हमने इसे अच्छे से मिक्स करना है। सारे मसालों का टेस्ट चने में भी आ जाएगा। अब हमने यहाँ पर इसमें टमाटर शामिल कर देना है। तो मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, इसे रफली चॉप किया है, ये डाल देंगे। साथ में कुछ पाउडर मसाले देख लेते हैं। तो एक टीस्पून फुल भर के धनिया पाउडर लिया है, डेढ़ टीस्पून सौंफ का पाउडर लिया है, ये ज़रूर डालें, इससे टेस्ट अच्छा आता है। एक टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्चें डालेंगे, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे, हाफ़ टी स्पून रोस्टेड ज़ीरे का पाउडर डालेंगे, एक टीस्पून नमक डालेंगे। नमक अभी हम चिकन के हिसाब का डाल रहे हैं, चावल के हिसाब का नमक हम चावल के साथ डालेंगे। इन मसालों के साथ में इसे दो मिनट तक हम अच्छे से पका लेते हैं। तो ये हमने सब मसालों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए, अब हम यहाँ पर इसमें दही शामिल कर देंगे। तो दही सौ ग्राम ले और गाढ़ा और फीका दही ले, खट्टा दही नहीं ले। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और दही डालने के बाद आप लगातार चलाते रहें ताकि दही फटे नहीं। इसके बाद हमने यहाँ पर हरी मिर्च डाल देना है। तो मैंने चार पांच हरी मिर्च को काट के ले लिया है और आधी डाल दी, आधी हम चावल के साथ डालेंगे। गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे और पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे कुक करेंगे जब तक कि चिकन गल नहीं जाता। पानी का यूज़ नहीं करेंगे, टमाटर दही का और चिकन का अपना पानी है, उसी में ये गल जाएगा। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप इसमें आधा कप पानी डाल सकते हैं। अब यहाँ पर चिकन हमारा अच्छे से गल चुका है, हल्की सी कसर है तो हम यहाँ पर एक टेबल स्पून धनिया डाल देंगे, एक टेबल स्पून पुदीना डाल देंगे। तो धनिया के साथ जो बारीक वाले उसके डंठल आते हैं वो ज़रूर डालें। यहाँ पर मैंने डेढ़ गिलास चावल लिया है, बड़ा वाला गिलास था यानी कि 500 ग्राम चावल है। तो डेढ़ गिलास चावल के लिए हम इसमें पानी जो डालेंगे वो ढाई गिलास डालेंगे, तीन गिलास नहीं डालेंगे। पहले चावल को एक से दो मिनट के लिए इन मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि चावल अच्छे टेस्टी बने हमारे। अब हम इसमें पानी शामिल करते हैं। गैस की फ्लेम हाई कर देंगे ताकि इसमें जल्दी से उबाल आ जाए, या आप पानी को गर्म करके भी डाल सकते हैं। अब हम यहाँ पर चावल के हिसाब का नमक डाल देंगे और जो हरी मिर्ची हमने बचाई थी वो भी डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें उबाल आने का इंतज़ार करेंगे।
तो इसे अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है और इसे कवर कर देंगे। और जैसे ही इसमें उबाल आएगा तब इसको एक बार और हम अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स कर देंगे। बार बार नहीं मिक्स करेंगे, चावल हमारे टूट जाएंगे। तो बस इसे हल्के हाथों से हमने मिक्स कर दिया है। गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे और इसे कवर कर देंगे क्योंकि इसमें उबाल आ चुका है। और 20 मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे स्लो फ्लेम पे। उसके बाद 20 मिनट बाद जब इसका पानी खुश्क हो जाएगा इस तरह, तो हम इसमें नीचे आयरन का तवा रखेंगे। गैस की फ्लेम हाई करेंगे। जब तवा गर्म हो जाएगा तो गैस की फ्लेम स्लो करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे दम पे। तो ये देखिए चावल हमारे दम पे रख दिए हैं हमने। अब 10 मिनट के बाद जो कसर थी चावल में हल्की सी वो पूरी हो जाएगी। और अब हम इसे 10-15 मिनट के बाद खोलेंगे। जो इसमें स्टीम है उसकी वजह से चावल काफ़ी मुलायम होते हैं। तुरंत खोलेंगे तो चावल आपके टूट जाएंगे। तो ये देखिए चावल खिला खिला सा बढ़िया सा बना है। एक एक दाना कितना लंबा लंबा सा और खिला खिला सा हो गया है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो इसे डिश आउट कर लेते हैं। तो आप भी बनाएं, ज़रूर बनाएं, इसी तरीके से बनाएं। यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली पे। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ये बिल्कुल फ्री है। तो इस रेसिपी को बहुत ही हल्की फुल्की सी और बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी है, गर्मियों में बहुत ही अच्छी लगती है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपना हम फीडबैक हमें ज़रूर दें कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है। कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं इंशाल्लाह जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। जब तक दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़, बाय।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी अच्छे हैं। तो आज हमने बनाई है बिरयानी रेस्टोरेंट स्टाइल, बहुत ही मज़े की, एक सीक्रेट मसाले के साथ। और देखिए चिकन कितना सॉफ्ट मुलायम गल करके तैयार हुआ है। तो चलिए देख लेते हैं इसकी हर बारीकी के बारे में हम आपको जानकारी देंगे। तो यहाँ पर हमने लिया है साढ़े सात सौ ग्राम चिकन, जिसे मैंने मीडियम पीस कट करवाए हैं और इसे अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। इसमें हम डाल देंगे दो टेबल स्पून फुल भर के लहसुन अदरक का पेस्ट। इसी के साथ में हम एक टीस्पून फुल भर के नमक डाल देंगे, हाफ़ टी स्पून हल्दी का पाउडर डाल देंगे, एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे तीखा वाला, एक टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, इससे कलर अच्छा आता है। एक टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे। इसी के साथ तो चार पांच हरी इलायची डाल देंगे, चार पांच लौंग डाल देंगे, दो बड़ी इलायची डालेंगे, एक टीस्पून ज़ीरा डालेंगे, दो तीन टुकड़े सिनेमन स्टिक के डालेंगे यानी दालचीनी के, और साथ में one four teaspoon food colour डालेंगे, दो सौ ग्राम दही डालेंगे, दही गाढ़ा वाला लें और खट्टा नहीं ले जाता। इन्हें अच्छे से मिक्स करके साइड में रख देंगे तीस मिनट के लिए। इधर एक पतीला रखेंगे, इसमें आधा कप तेल डालेंगे और पाँच मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक स्लाइस कट कर लिया है, इसे हमने फ्राई कर लेना है। आप चाहें तो ज़्यादा तेल में भी फ्राई कर सकते हैं, मैं यहाँ पर कम तेल का यूज़ कर रही हूँ। और जैसे ही प्याज हमारे फ्राई हो जाएंगे, गोल्डन कलर आ जाएगा, इसमें से हम थोड़े से प्याज गार्निशिंग के लिए निकाल लेंगे, बाकी के प्याज हम इसी में रहने देंगे।
तो प्याज फ्राई हो गए हैं, मैंने गार्निशिंग के लिए निकाल लिए हैं इसमें से प्याज और इसमें हम दो बड़े साइज़ के टमाटर कट करके डाल देंगे। इससे हमारे तेल का टेम्परेचर डाउन होगा, प्याज हमारे जलेंगे नहीं। अब हमने जो चिकन को मैरिनेट किया है उसे डाल देंगे। और चिकन के साथ में हमने ये जो मसाला है पतीले में उसको भी डाल देना है। जो चिकन मैरिनेट किया है उसका मसाला काफ़ी रह जाता है और पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसे चार पाँच मिनट के लिए अच्छे से चला लीजिए जब तक कि इसमें उबाल नहीं आ जाता। तो ये देखिए इसमें उबाल आ चुका है। अब हमने यहाँ पर लीड बंद कर देना है और तकरीबन 20 मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पे छोड़ देंगे, बीच बीच में चलाते रहेंगे इसे। तब तक हम चावल बॉईल कर लेते हैं। तो तीन लीटर पानी गर्म होने के लिए रखा है, इसमें दो तीन टुकड़े दालचीनी के डालेंगे, चार पाँच हरी इलायची डालेंगे, दो तीन लौंग डालेंगे, एक बड़ी इलायची डालेंगे। इससे पानी में अच्छी खुशबू हो जाती है और नमक डालेंगे, दो से तीन टेबल स्पून डाल दें या चावल के हिसाब से डालें। तो मैंने साढ़े सात सौ ग्राम चावल लिया था तो तीन टेबल स्पून डाला है। साढ़े सात सौ ग्राम चावल को धो के तीस मिनट के लिए हमने भिगा दिया था। ये बासमती लॉन्ग ग्रेन राइस है। आप अपनी पसंद का कोई भी चावल ले सकते हैं। अब हमने ये चावल इसमें शामिल करके इसे हल्के हाथों से हिला देना है और गैस की फ्लेम मीडियम और हाई रखना है और एटी परसेंट तक चावल को हमने बॉईल कर लेना है। हमने यहाँ पर चावल को पूरी तरीके से गलाना नहीं है। तो चावल हमारा तैयार हो चुका है, एक बार चेक कर लेते हैं। और इस चावल का पानी एक कप निकाल के रख लीजिएगा, बाद में यूज़ आएगा, बाकी का पानी आप फेंक दें। तो चावल हम छान लेते हैं। ये चिकन को हमने अच्छे से भून लिया है, दो चार बार हिलाया था, उसकी वजह से ये अच्छे से तैयार हो चुका है, ये देखिए। और चिकन यहाँ हमारा गल भी चुका है। तो गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो कर दें या बंद कर दें। अब हम यहाँ पर एक सीक्रेट मसाला डालेंगे, ये है चाट मसाला। ये ज़रूर डालें, इससे चिकन में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है बिरयानी के चिकन में। और यहाँ पर हमने बिरयानी का मसाला डाला है दो टेबल स्पून। इन सभी चीज़ों को सिर्फ मिक्स करना है, आपने पकाना नहीं है। ये लास्ट में डालेंगे तभी टेस्ट अच्छा आएगा। रेस्टोरेंट में जो बनाते हैं वो इसी तरीके से मसाले बाद में डालते हैं ताकि चिकन में काफ़ी अच्छा सा उसका फ्लेवर और टेस्ट आ जाए। यहाँ पर एक मुट्ठी हरा धनिया और पुदीना डाल देंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे। बिरयानी का मसाला यदि आप पहले डाल देते हैं तो उसकी खुशबू ख़त्म हो जाती है और चाट मसाला जब बाद में डालेंगे तो सिर्फ चिकन में उसका टेस्ट आएगा। अब हमने यहाँ पर चावल जो छान के रखे हैं उसके लेयर लगा देना है। तो मैं यहाँ पर एक ही लेयर लगा रही हूँ। चावल को अच्छे से फैला दें। और अब हमने जो तला हुआ प्याज रखा था वो डाल देंगे। ये बिरयानी का मसाला जो हाफ वन फोर टी स्पून हमने बचा के रखा था ये डाल देंगे। और धनिया और पुदीना पत्ते डाल देंगे हल्के हल्के से और तले हुए प्याज डाल देंगे।
साथ में हम इसमें पानी डाल देंगे, जो हमने बचा के रखा था। तो यहाँ पर पानी कम डालना है, आप अपने आधा कप से थोड़ा सा कम पानी डालें। और प्याज डाल के हमने अच्छे से गार्निश कर दिया है। अब हम यहाँ पर देसी घी डालेंगे। तो देसी घी आपको जितना पसंद हो उस हिसाब से डालें। तो मैं यहाँ पर तीन टेबल स्पून देसी घी डाल रही हूँ। इससे चावल हमारे ड्राई नहीं लगते और जो बिरयानी का मेन जो चीज़ होती है वो घी होती है बिरयानी की जान तो आप ज़रूर डालिएगा। और थोड़ा सा फूड कलर डालते हैं, ये दिखने में अच्छा लगता है। तो मैं दो तीन पिंच डाल रही हूँ इसमें, सूखा ही डाल दे रही हूँ। इसे कवर कर देंगे और पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसे हम कुक करेंगे ताकि इसमें उबाल आ जाए। उसके बाद हमने यहाँ पर तवा गरम करके तवा इसके नीचे रख देंगे ताकि हमारी बिरयानी जले नहीं और अच्छा सा दम आए। तो पंद्रह मिनट के लिए इसे दम पे छोड़ देंगे, जिससे चावल भी पक जाएगा और काफ़ी अच्छे से इसमें खुशबू हो जाएगी। तो इसे हमने सील नहीं किया है। तो पंद्रह मिनट बाद हमने इसे और दस मिनट के लिए गैस की फ्लेम ऑफ़ करके छोड़ दिया था ताकि चावल हमारे सेट हो जाए। और ये देखिए चावल का एक एक दाना खिला खिला सा बना है। ये देखिए तो अब हम चावल को डिश आउट कर लेते हैं। तो आप इसे एक प्लेट की सहायता से निकालें, इसमें स्पून नहीं डालें। तो आपकी भी बिरयानी बहुत ही मज़े की, बहुत ही खुशबूदार और टेस्टी बन कर के तैयार होएगी। तो आप भी बनाएं, ज़रूर बनाएं, इसी तरीके से बनाएं। यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ये बिल्कुल फ्री है। ये आप दावतों में बना सकते हैं, ईद पे बना सकते हैं और इसे हल्के से रायते के साथ खाएं जो नॉर्मल होता है और साथ में प्याज हो तो मज़ा ही आ जाता है। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें। मिलते हैं इंशाल्लाह जल्दी।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी अच्छे हैं। तो आज हमने बनाया चिकन वाइट पुलाव, ये Eid Special है, बहुत मज़े का बनता है। तो हमने बनाया है इसे फटाफट से। तो चलिए देख लेते हैं। इधर हमें पतीला रखा है, इसमें वन थर्ड कप तेल डाला है। साथ में हमने यहाँ कुछ गरम मसाले, जिसमें दालचीनी के टुकड़े तीन चार, दो बड़ी इलायची ली है, ये दगड़ फूल लिया है हमने, दो टुकड़े लिए छोटे छोटे, आठ दस काली मिर्च लिया है, एक चक्र फूल लिया है, चार पाँच लौंग लिए, हाफ टी स्पून शाही ज़ीरा लिया है और दो तेज़पत्ता ले लेंगे। शाही ज़ीरा नहीं है तो आप सफ़ेद ज़ीरा भी डाल सकते हैं। हल्का तेल गर्म हो जाए तभी आप मसाले डाल दें। साथ में हमने दो बड़े साइज़ की प्याज ली है, इन्हें भी डाल दिया है। प्याज को हल्का सा कलर चेंज होने तक हमने फ्राई करना है। पुलाव में प्याज को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करें, नहीं तो उसका कलर डार्क आता है। इसी के साथ में हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। तो यहाँ पर two and half table spoon यानी कि ढाई टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। और पेस्ट अगर फ्रेश लेंगे पिसा हुआ तो इसकी खुशबू ज़्यादा अच्छी होती है। इसे हम एक मिनट तक फ्राई करेंगे सिर्फ। एक मिनट बाद हम इसमें टमाटर डाल देते हैं। तो दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, इन्हें हमने रफली चॉप किया है। इसे मिक्स कर देंगे। हमने यहाँ पर मसालों को भी ज़्यादा पकाना नहीं है, भूनना नहीं है। अब हम इसमें आधा कप दही डाल देंगे।
तो दही ज़्यादा खट्टा नहीं लें और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे सिर्फ एक से डेढ़ मिनट के लिए। जैसे ही इसमें उबाल आने लगा है, अब हम इसमें पिसी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। अपने टेस्ट के हिसाब से हमने यहाँ पर छः सात हरी मिर्च को पीस के ले लिया है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 500 ग्राम चिकन लिया है, जिसे धो के साफ़ करके हमने इसमें डाल दिया है। इन सभी को हमने सिर्फ मिक्स करना है दो मिनट तक। हमने यहाँ पर चिकन को भूनना नहीं है, इसकी यखनी तैयार करना है। ये देखिए हमने इसे भून लिया है। यहाँ पर पाउडर मसाला डाल देते हैं। दो टीस्पून धनिया पाउडर डाला है और एक टीस्पून फुल भर के सौंफ का पाउडर डालेंगे। ये बहुत ज़रूरी है, ज़रूर डालिए। नमक डालिए अपने टेस्ट के हिसाब से, मैंने यहाँ पर एक टीस्पून डाला है। चावल का नमक चावल डालने के समय डालेंगे तो एक टीस्पून डाला है, बाकी का नमक हम बाद में डालेंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स करा है। अब हम इसमें पानी शामिल कर देंगे। तो हमने सिर्फ इसे दो तीन मिनट तक अच्छे से भुना है। तो डेढ़ गिलास चावल हम बना रहे हैं, चावल का पुलाव बना रहे हैं, तो यहाँ पर हमने तीन गिलास इसमें पानी डाल दिया है। इन सभी को मिक्स करेंगे और उबाल आने का इंतज़ार करेंगे और ढक कर के हम स्लो फ्लेम पे इसे पंद्रह से बीस मिनट तक कुक करेंगे। मैंने यहाँ पर बीस मिनट पकाया है। तो ये देखिए इसका स्लो फ्लेम पे इसका पानी ज़्यादा नहीं पकेगा और चिकन भी अपना पानी छोड़ेगा और टमाटर और दही भी। तो यहाँ पर देखिए चिकन हमारा अच्छे से गल गया जैसा कि हमें चाहिए था। अब हम इसमें हरी मिर्च डाल देते हैं पाँच छः, इसकी खुशबू बहुत अच्छी हो जाती है। यहाँ पर हमने डेढ़ गिलास चावल को भिगा दिया था तकरीबन एक घंटे के लिए। ये लॉन्ग ग्रेन बासमती राइस है, आप कोई सा भी ले सकते हैं। इसे डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम नमक डाल देंगे चावल के हिसाब का। तो मैं एक टीस्पून नमक फिर से डाल रही हूँ चावल के हिसाब का। टोटल हमने इसमें दो टीस्पून नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। अब इसे कवर कर देना है और उबालने का इंतज़ार करना है। उसके बाद गैस की फ्लेम हम स्लो कर देंगे। स्लो फ्लेम पे हमने इसे 10 मिनट तक कुक करना है, स्लो टू मीडियम फ्लेम पे। और उसके बाद हमने इसके नीचे तवा रख देना है। जैसे ही पानी खुश्क होगा हम इसके नीचे तवा रख देंगे। तो ये देखिए इसमें से पानी खुश्क हो चुका है। तो 10 मिनट के लिए हमने पकाया था इसे। अब हमने तवा रख दिया है। 10 से 15 मिनट के लिए आपने इसे दम देना है। तो हमने टोटल इसे 15 मिनट दम दिया था बिल्कुल स्लो फ्लेम पे। तो बहुत मज़े का पुलाव बना था माशाअल्लाह। तो आप भी बनाएं, ज़रूर बनाएं, इसी तरीके से बनाएं। यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ये बिल्कुल फ्री है। तो इसे कर लेते हैं हम डिश आउट फटाफट से, ऊपर से धनिया पत्ती के साथ गार्निश कर देते हैं। तो जितना देखने में खूबसूरत लग रहा है, टेम्पटिंग लग रहा है, उतना ही खाने में मज़ेदार है। मिलते हैं इंशाल्लाह जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिए। बाय।